नमस्कार मेरे पशुपालक साथियों, आज का स्पेशल वीडियो लेके आ रहे हैं जी। बहुत ही शानदार Bull हमारे पास आया है Paras। पहली बार इसकी कोई फ़ोटो ले रहे हैं, पहली बार कोई वीडियो ले रहे हैं, पहली बार कोई रील डाल रहे हैं, रील बना रहे हैं। कहने का मतलब सारा कुछ ही आज इसका हमने शूट किया है, चाहे वो रील हो, चाहे फ़ोटो हो, चाहे वीडियो हो। और Nilli Ravi नस्ल का Bull है जी। पंजाब से बड़ा प्यार मिलता है, बड़ा सम्मान मिलता है और बड़ा सोच समझ के जो है पंजाब के लिए मैंने ये Bull लिया है। वैसे तो देखो हरियाणा की भी काफ़ी सारी बेल्ट हैं जिसमें Nilli Ravi ब्रीड मिलती है, और जैसा कि पंजाब की जो फिरोजपुर है ये बेल्ट है, ये मेन बेल्ट है जहाँ Nilli Ravi मिलती है, फिरोजपुर, तरन तारन। तो स्पेशल Bull है जी ये Nilli Ravi का। और स्पेशल क्यों है वो आपको भी पता है कि HSB केवल और केवल जो है अच्छी ब्लड लाइन के Bull, जो दूध की लाइन के Bull होते हैं, उन्हीं के ऊपर काम कर रहे हैं हम। और उसी हिसाब से जो पंजाब में मेरे को सबसे बेस्ट लगा, देखो जी बेस्ट तो कोई ना कोई और भी हो सकता है, लेकिन फ़िलहाल की डेट में जो हमें अच्छे से अच्छा सिलेक्शन जो हमारे लिए था वो Paras का था। नाम भी Paras है और जहाँ लगेगा भगवान की दया से Paras पत्थर होता है, मिट्टी को भी, लोहे को भी सोना बना देता है। तो Paras भी मेरे ख्याल से ऐसे ही रिजल्ट देगा कि अच्छी अच्छी कटड़ियाँ दूध वाली पैदा करेगा। अभी मैं बात करूं आप भाइयों के सामने जो नए जुड़े हैं, Hisar Sperm Biotech से ये वीडियो लेके आ रहे हैं। हिसार से सरसाना में हमारा ये farm जो है लोकेटेड है। गूगल मैप पे जाओगे तो Hisar Sperm Biotech डालोगे तो लोकेशन आ जाएगी। अभी बात करूं ये Bull दिलाने में सबसे पहले पिंदी भाई का, पिंदी सिद्धू का बड़ा बड़ा धन्यवाद। फेमस चेहरा है भाई, यूट्यूब फेसबुक पे आप देखते हो भाई, उनके घर से ये Bull आया। फिर अगर बात करूं और योगदान का इस Bull को दिलाने में, पवित्र अपने सरपंच साहब हैं, डॉक्टर साहब हैं, सरबजीत भाई हैं, उन्होंने काफ़ी मदद की ये Bull लेने में और कहा कि जी देखो पंजाब में नस्ल सुधार करना है तो अच्छा Bull जाना चाहिए, बिल्कुल जायज़ कीमत पे हम इसका सीमन उपलब्ध करवा रहे हैं। सीमन तैयार है, थोड़ा थोड़ा डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं सभी सप्लायरों को जो पंजाब के हमारे भाई हैं। डिमांड ज़्यादा है, प्रोडक्शन कम है। ये सभी बुलों के साथ हमारे ये चल रहा है कि डिमांड ज़्यादा होने के कारण लगभग 10-12 Bull तो हमारे आउट ऑफ स्टॉक ही रहते हैं, उसमें Paras भी है। या टेस्टिकल बहुत अच्छे, जितनी भी कलर मार्किंग जो Nilli Ravi की होती है वो सारी की सारी इसमें उपलब्ध हैं। जहाँ तक मेरी कोशिश होगी माँ की वीडियो या फादर का फ़ोटो मैं आपको वीडियो में साथ साथ दिखाता रहूँगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसकी माँ की वीडियो आप देख पा रहे हैं। इसकी माँ है पिंदी सिद्धू भाई का कहना है कि जो 25 Nilli Ravi में 25-20 को क्रॉस करना बड़ी बात मानी जाती है। पिंदी भाई ने हमें बताया कि इसकी माँ जो है वो 25 के नज़दीक लगने वाली भैंस है और बहुत ऐसे जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हो, अडर की क्वालिटी बहुत अच्छी है, कलर मार्किंग बहुत अच्छी है, सारा कुछ बहुत बेहतर है। आज से अगर 10-20 साल पहले की बात करें तो हम केवल और केवल माँ को जो है इधर लिया, केवल और केवल जो माँ को है ना उसको पकड़ते थे, लेकिन अभी बहुत सारे भाई जो हैं वो फादर की भी बात करने लगे हैं, तो मैं फादर भी बता देता हूँ। बहुत ही अच्छा जो है इसका फादर है। मैं बताना चाहूँगा आप भाइयों को कि इसका फादर CIR Nabha का 113 नंबर Bull, 113 नंबर Bull का जिन भाइयों को पता नहीं है मैं बता भी देता हूँ। एक बार मीटिंग हुई थी लुधियाना में, 113 नंबर Bull की एक कटड़ी पहले ब्यांत में तो मेरे ख्याल से वो ब्याई थी, दूध जो है 113 नंबर Bull है उसकी कटड़ी ने दिया था। तो मेरी भी कोशिश है, मेरी भी उम्मीद है कि ये Bull भी जो है अपने फादर की तरह बहुत अच्छे पैदा करेगा, दूध वाले करेगा। बाप की लाइन अच्छी है, माँ की लाइन अच्छी है, दोनों लाइनें बहुत ही बेहतरीन हैं। 113 नंबर का काफ़ी क्रेज पंजाब में, तो मैं एक अलग सा कम्बिनेशन लेके आ रहा हूँ आप भाइयों के लिए। दो तीन लाइनें हैं पंजाब में जो मेनली चलती रही और इनब्रीड होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। मैं आज Paras के पास खड़ा होकर ये बात कहता हूँ, आप किसी भी लाइन पे इसको लगा दो, चाहे अपनी ये सोनुआ वाली बस्ती है या जो एक Bull और था संधू, पता नहीं मैं नाम भूल गया, एक मेन फेमस Bull था, लगभग उन दो दो लाइनें हैं, तो दोनों लाइनों की भैंसों पे, कटड़ियों पे आप Paras को यूज कर सकते हैं और इन ब्रीड का समस्या जो है वो ख़त्म हो जाएगी। फ्यूचर में भी जो हम Bull लेके आएंगे वो भी ऐसा ही लेके आएंगे कि यूनिक सी लाइन और यूनिक सा जो है उसका अलग लाइन का हो, ताकि सारी जगह वो यूज हो जाए। अभी मैं बात करना चाहूँ कि पंजाब के जो किसान भाई हैं, पंजाब से जैसा कि मैंने कहा बड़ा हमें प्यार मिलता है, सम्मान मिलता है। देखो मेरे को पता है कि मैं हरियाणा में कितना सीमन बेच रहा हूँ, पंजाब में कितना बेच रहा हूँ। अब में जो क्वांटिटी में हमारा सीमन जाता है, प्यार भी वहाँ से हमें ज़्यादा मिलता है। तो पंजाब के भाइयों के लिए बहुत ही स्पेशल Bull है। अकेले सीमन स्टेशन है जो डीएनए तक की जिम्मेवारी लेता है। आप Paras का कोई भी स्ट्रा हमारे सिलेंडरों में से निकाल लो, Paras का किसी भी टाइम ब्लड ले जाओ, डीएनए करवाओ, आपको 100% जो है वो मैच होगा। अगर ना हुआ तो जो सजा वो मैं भुगतने के लिए तैयार हूँ। दूसरी बात रही डुप्लीकेसी की, वो बिल्कुल हमारे यहाँ से ख़त्म है। जैसा कि हमारा एक अलग पैटर्न है कि जो स्ट्रा है उसके दोनों साइड जो है सिक्के के दोनों साइड जो है लाइनें प्रिंट हैं। जैसा कि वीडियो में आप देख पा रहे हैं, एक साइड Hisar Sperm Biotech हमारी कंपनी का नाम लिखा है, दूसरी साइड Paras लिखा है, इसका दूध लिखा है और जो है बार कोड जो है वो सिक्के के चारों तरफ रोटेट होता है। ये हमारी अलग सी पहचान है, इसको कोई कॉपी नहीं कर रहा, कॉपी इसका अभी इन नियर बाई कोई होगा भी नहीं। तो आप आंख बंद करके डबल लाइन प्रिंट का Paras का सीमन यूज कीजिए। माँ की फिर मैं बताना चाहूँगा, इसकी माँ बहुत ही यूनिक है, बहुत ही स्पेशल है। 19 किलो 20 किलो से कोई 80 ग्राम दूध कम उसका फर्स्ट लैक्टेशन में रहा, लंबे टाइम दूध वाली और बहुत ही स्पेशल है। वीडियो में भी आप चलते हुए देख पा रहे होंगे, माँ इसकी काफ़ी अच्छी है। तो आंख बंद करके आप Paras का सीमन यूज कर सकते हैं। और अब के किसान भाइयों के लिए या जो भी भाई हरियाणा के हैं जो Nilli Ravi रखते हैं, यूनिक यूनिक जो ब्रीड है उनका क्रेज काफ़ी है। बहुत सारे भाई, बहुत सारी ब्रीड जो है, एक दिन मेरे पास फ़ोन आया अपने करनाल से कि हमें पंढरपुरी जो है वो गाय चाहिए, वो जो छोटी सी होती है केरला की ब्रीड। तो अलग सा ही क्रेज है लोगों में आजकल पशुपालन के बारे में। तो आप जहाँ कहीं भी Nilli Ravi के पशुपालक हैं, जो ब्रीडर हैं, देख रहे हैं वीडियो, अब तक डुप्लीकेसी के कारण आप सीमन पे क्या पता विश्वास ना कर पा रहे हो, लेकिन Hisar Sperm Biotech एक ऐसा सीमन स्टेशन है जो केवल असली चीज़ पे ही काम करता है। प्योर ब्लड और प्योर जो है बीज तैयार करते हैं, कोई यहाँ डुप्लीकेसी नहीं, कोई धोखाधड़ी नहीं। आप आंख बंद करके हमारा जो सीमन है वो अपने पशुओं के ऊपर यूज करें। Paras को लेके आए, कैसा लगा वीडियो कमेंट्स करके बताना। जो भी भाई वीडियो देख रहे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा भाइयों तक ये वीडियो पहुंचाएं, शेयर करें। नमस्कार दोस्तों।